नमस्कार, Darsh News में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। Bihar Vidhansabha के शीतकालीन सत्र की आज से शुरुआत हो रही है। सत्र पाँच दिनों का है। विधानमंडल का यह सत्र आज से शुरू होकर 29 नवंबर तक चलेगा। वहीं पाँच दिनों तक चलने वाले इस सत्र की बात करें तो सुबह साढ़े ग्यारह बजे से सत्र शुरू होगा। राज्यपाल का अभिभाषण होगा। फिर Bihar Vidhansabha के उपचुनाव में जीते सभी चार विधायकों को शपथ दिलाई जा सकती है। इसके बाद सरकार की ओर से द्वितीय पूरक बजट भी सदन के पटल पर रखा जाएगा। कल यानी कि 26 नवंबर को बिहार सरकार गैर सरकारी संकल्प को लेकर आएगी। 27 और 28 नवंबर सत्र के तीसरे और चौथे दिन राजकीय विधेयक पेश किया जाएगा। इसके साथ ही सत्र के अंतिम दिन यानी कि 29 नवंबर 2024-25 के द्वितीय पूरक बजट पर चर्चा होगी। इसी दिन विनियोग विधेयक पेश किया जाएगा और फिर सदन की कार्यवाही अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी जाएगी। बता दें कि Bihar Vidhansabha के अध्यक्ष नंदकिशोर यादव ने कहा है कि यह शीतकालीन सत्र पाँच दिवसीय है। सत्र छोटा जरूर है लेकिन महत्वपूर्ण है। सत्र में सप्लीमेंट्री बजट पास किया जाएगा। साथ ही सरकार के कई बिल हैं जो पास किए जाएँगे। जो भी विधेयक का कार्य है वह इसमें निपटाए जाएँगे। विपक्ष हंगामा कर सकता है। इस पर उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले हमने सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, उन लोगों ने सहमति बनाई है और कहा है कि वह हमारा सहयोग करेंगे, सुचारू रूप से सदन के संचालन में हमारी मदद करेंगे। हालाँकि इधर विधानसभा के शीतकालीन सत्र में विपक्ष भी हंगामे की तैयारी में है। आरजेडी के नेताओं ने बताया है कि स्मार्ट मीटर पर एक बार फिर विधानसभा में जमकर हंगामा होगा। इसके अलावे भूमि सर्वे में जो किसानों को परेशानी हो रही है, इस मुद्दे को भी सदन में उठाया जाएगा। ऐसे में कहीं ना कहीं इन दो धधकते मुद्दों को लेकर विपक्ष सरकार को घेरने का काम करेगी। उधर एनडीए के लिए अच्छी खबर है कि उपचुनाव चार सीटों पर जीत मिली है। तरारी और रामगढ़ सीट से बीजेपी के विधायक जीत कर आए हैं। वहीं जेडीयू से एक विधायक बेलागंज से मनोरमा देवी जीत कर आई हैं। केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी की बहू और हम पार्टी की प्रत्याशी रही दीपा मांझी भी इमामगंज से जीत कर आई हैं। ये सभी आज शपथ ग्रहण कर सकते हैं। तो वहीं Bihar Vidhansabha के शीतकालीन सत्र पर आज हर किसी की निगाहें टिकी हुई है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि आखिर विपक्ष की ओर से किन-किन मुद्दों को उठाया जाता है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।
अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।